हालो गाइस तो गाइस सब वैलकम तो मैं यूटूब चनल रॉल बोई गेमी तो देख सकते हैं गाइसे मेरा पैट्रो इसे मैंने पिछले वाले वीडियो में टेप किया था तो इसका लेवल मैंने बढ़ा है क्योंकि मैं बढ़ गया है क्योंकि मैंने इसे पोटेंट डेस्क बारा पोटेंट इसके लाए थे आट एंबर्स को क्रस्ट करके वह भी श्यान कलर के तो जिससे इसका लेवल काफी अच्छा इंक्रीज हो गया और इसे मैंने सैडल का कलर कोई रोयल्टी कलर का था उससे कर दिया मैंने तो मैं आज का वीडियो इसी टॉपिक ओपर है कि मैं और मैं एक उजमिक इस चैडल डिया कहा से लिए तो देख सेते हैं आप लोग मेरे इंग्याम मेंी की मेरा सायडल जो वो नहीं खुला यहाप रेसेते हैं पेट्रो डाल भाल में Himkim रहे क्या और यूत तो यह निकालकर जो कि प्रीश ऑंस उतनी Oh Uhh सब्सक्राइब का और वो टेनरी खुलती है आपकी 25 लेवल पे 25 लेवल पे अगर आप लोग है तो आप लोग को टेनरी बाई करना चाहिए उसमें आरमर काफी अच्छा मिलता है तो वही मैंने बाई किया है तो देख सकते हैं इसी स्टोरेज चेस में था अगर आप लोग ने 70, 170 कीश का बाई कियाता है एक साइडल तक मैं आपलों को दिखा दिता हूँ यहां से इसमें खुला हुआ है तो मैं आपनों बताओ का का यूज का है तो यहां देख साथ 12C 20 आयासे तो 500 निश्के अशनासे केना और और आपको बाई लाए करना है क्राफ्टिंग इस्टेशन में जाना है तो देख सकते हैं यह 25 लेवल पर खुलता है उपर है देख सकते हैं यहां पर टैंडी लिखा है 40 एमबर्स का है आपको जो ह Animal अच्छा मिल तो कभी क्या होता है इस इस अगर आप lifetime पहना है तो इसका आर्मर काफी अच्छा रहता है मिधि काफी इसमें से अब मैं प差 की ब्लू प्रेट्स हैं तुसे इसका अनिमेजकाा हुएगँ। है थां देख सjenец राप्टर का ब्लुइपिंट जिल नहीं होता है मुझे रैपक्टर का पूछ कम थे तो सबसे सब्रपान जो था वही मैंने रखा यह तो यहां फियोम यहां का भी देख सकते हैं किता था आर्मर देख सकते हैं मैं इसका दिखाता हूँ जटनी मेन का इसका आर्मर मुझे मिलनी रहता है आपर तो मैंसे डून रहता तब ब्लू पेंट वाले का जो है फ्योमी का वह जादा आर्मर है तो देखे जरूर नहीं है कि जितना आर्मर मेरे पास अगर आपको ब्लू पेंट का ही तरह के होते हैं जो नहीं हर बार सेमी मिले तो यहां देख सकते हैं फ्योमिया का काफी काम है आर्मर और जो ब्लू पेंट है वह का ज्यादा है आर्मर उसका तो फ्योमिया का तो मुझे अभी तक एक ही ब्लूपिंट मिला है वो भी मैंने फ्री वाच ए है यानि काफी अच्छा आरमर है ब्लूपिंट में और मुझे रैप्टर का विभी 2-3 ब्लूपिंट मिलया था तो कुछ का 112 था कुछ का 98 था तो यह सब्से यादा वाला ब्लूपिंट था तो बाकि से मैंने ब्लूपिंट ड्रॉप कर दिया तो यहां देख सकते हैं जो इस पर का ब्लूपींट है उसका आर्मर ज्यादा है देख सकते हैं आप लोग तो जरूई नहीं हर बार जो ब्लूपींट है सबसे जरूरी जो इस पर 20 लेवल पहले मिल जाता है मतलब अगर गिगानेटो सौरस का जो सैडल वो 96 लेवल पर मिलता है इसका जो सैडल है वो आपको 76 लेवल पर मिल जाएगा और यहां से आप लोग देख सकते हैं यहां से क्योर्स बाई कर सकते हैं देख सकते हैं तो यहां से अमबर होने चाहिए आपके पास तो अल्लिमिटे ट्रिक है अप लोग यूट्टीब पर सर्च कर लिज़ेगा जो सब्सक्राइब कर लिजे और बैल आइकन को दबाके अल पर सेलेक कर लिजे तो जैसा मैंने बता है कोई भी आर्मर का सैडल जो इस पर 20 लेवल पहले ही खुल जाता है जैसे एक्जामपल दिया था गिगानेटोसोरोस का जिसका सैडल खुलता है 96 लेवल पर और टैनरी में सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आपको लेवल 45 लेवल तक के सैडल आपको मिल जाएंगे इसमें तो मतलब आपको जो इन गराम में 45 लेवल तक सैडल कुलते है वह इसमें मिल जाएंगे आपको 25 लेवल पहले मिल जाएंगे तो आपको 25 लेवल पर मिल जाएगा तो इसका काफी अच्छा यूज़ है तो आप लोग इसको जरूर बाइ करिए तो एमबर की कमी नी क्योंकि अलिमेटें आइमबर की ट्रिक है एक यूटूब पर आप लोग चेक कर लिजेगा काई यूटूबर्स ने इसके पर वीडियो तो मैं इसके उपर वीडियो नहीं बना रहा इसलिए तो आप लोग उसको जाके चेक कर लिजेगा यूटूब से देख सकते हैं इसमें काफी अच्छा आर्मर भी मिल जाएगा आप लोग को इससे आपका डाइनो जल्दी कील नहीं होएगा तो याद देख सकते हैं जो बि प्रेंटरी में खुला हुआ है तो इससे आप लोग अधाजा लगा सकते हैं तो सोगा आज के लिए बस इतना ही आई हुप कि आपको वीडियो चलेगी होगी वीडियो चलेगी तो प्लिस जली की सभी वीडियो को लाइक कर दिए कमेंट कर दिये शेर कर दिए और चैनल को स